हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल Gharelu nuskhe asardar upay में आपका स्वागत है। आज की टिप्स में मैं बालों को बहुत ही तेजी से लंबा और घना करने का एक बेहद असरदार नुस्खा बताने जा रही हूँ। इस उपाय से आपके बालों की ग्रोथ तेज हो जाएगी और बाल घने खूबसूरत हो जाएंगे। शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल Gharelu nuskhe asardar upay को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको आगे भी मेरे नए और बेहद असरदार नुस्खों का लाभ मिलता रहे। और घंटी को जरूर दबाएं मेरे नए वीडियोस को सबसे पहले देखने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। इस नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको चाहिए मेथी का पाउडर। आपको मेथी का पाउडर तैयार कर लेना है। आप मेथी को रात में भिगो करके और सुबह उसका पेस्ट तैयार करके भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ मैंने मेथी का पाउडर पहले से तैयार करके रखा हुआ है। इसमें आपको दो चम्मच मेथी का पाउडर लेना है या मेथी का पेस्ट लेना है। मेथी बालों की ग्रोथ तेज करने में काफी कारगर होता है। मेथी बालों की जड़ों को मजबूत बनाता है, जिससे बालों का टूटना भी बंद हो जाता है। अब इसमें आपको मिक्स करना है नारियल का तेल। आपको इसमें नारियल का तेल मिक्स करना है दो चम्मच। नारियल के तेल से भी बालों की ग्रोथ काफी तेज होती है, साथ ही बाल नर्म मुलायम बनते हैं। आपको इसमें दो चम्मच नारियल का तेल मिक्स करना है। अब इसमें आपको मिक्स करना है एलोवेरा जेल। इसमें आपको एलोवेरा जेल मिक्स करना है दो चम्मच। एलोवेरा जेल भी बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इससे बालों में काफी नमी मिलती है बालों को और बालों का पोषण होता है इससे। इसे आप अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अब इसमें आपको मिक्स करना है नींबू का रस आधा चम्मच। इसमें आपको आधा चम्मच नींबू का रस मिक्स करना है। नींबू के रस से बालों में चमक आती है और बालों से डैंड्रफ भी दूर हो जाते हैं। इसको आप अच्छी तरह से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद इसे आप अपने बालों की जड़ों में लगाएं। बालों की जड़ों में लगाने के बाद आप इसे एक घंटे के लिए यूं ही लगा रहने दें, फिर नॉर्मल पानी से धो लें। आपको अगले दिन शैम्पू करना है। इसके इस्तेमाल से बालों की ग्रोथ काफी तेज हो जाएगी और बाल घने मुलायम और चमकीले हो जाएंगे और साथ ही बालों में मजबूती भी आएगी, जिससे बालों का टूटना झड़ना भी बंद हो जाएगा। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज इसे शेयर जरूर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।